करी पत्ते के साथ मेथी, कलोंजी और लॉंग को मिला दो इस तरहा से फिर देखो कैसे रातो रात ह्याफल रुख जाते हैं और नए बाल ग्रो करना शुड़ो कर देते हैं तो आईए देखते हैं किस तरहा से इसे आपको बनाना हैं इसके लिए सबसे पहले हमें लेना है खोब साड़ा फ्रेश करी पत्ता करीब मैंने एक कटोरी करी पत्ते को लिया है फिर लेना है दो चम्मच मेथी, दो चम्मच कलोंजी और साथ में एक चम्मच लॉंग मेथी, कलोंजी और लॉंग को यहाँ पर हमें आधा पीस लेना है अब एक पैन में दो कब पानी डाल दो और पानी को पहले उबाल लो और पानी जब उबाल जाए तब उसमें एके कड़के करी पत्ता, मेथी, कलोंजी और लॉंग के पेस्ट को डाल दो और फिर से 10 मिनट तक एकदम धीमी आज में उबालते रहो और 10 मिनट बाद देखो पानी का कलर पूरा चेंज हो गया है क्योंकि पानी में करी पत्ता, मेथी, कलाउंजी और लॉंग का साड़ा प्रॉपार्टीज इन्फ्यूस हो गया है अब गैस को बन करके पानी को गरम रहते हुए ही एक हैंड मैशर से अच्छे से सारे चीजों को एक बार मैश कर लो इससे बचे हुए सारे प्रॉपार्टीज पानी में और वी अच्छे से इन्फ्यूस हो जाएगा पानी देखो उबल कर करीब एक कप में आ गया है अब इसमें हमें और वी दो चीज डालना है सबसे पहले एक निम्बू करस और साथ में दो से तीन वेटेमिनी कैपसूल का ओयल निम्बू के रस में पॉलिक आसीद और वेटेमिन सी रहता है जो बालो को शुवस्त और चमकदर रखने में मदद करता है और सबसे बड़ी बात निम्बू डैनरॉफ को भी ट्रीट करने में मदद करता है और निम्बू के अलाबा बाकी जो जो चीज हमने यहाँ पर डाली है वो सारे चीज हेर फॉल को रोक कर रातो रात बालो के ग्रोथ के उपर काम करना शुरू कर देगा बस आपको इस पानी को एक स्प्रे बॉटल में भर लेना है और फिर इससे अपने बालो के जड़ों पर स्प्रे करते हुए हातों से स्काल्प को अच्छे से मसाज कर लेना है इससे यह जो वाटर है यह बालो के रूट्स पर अच्छे से पेनिट्रिट हो जाएगा और उसके साथ पानी को चानने के बाद बचे हुए चीज़ों को फेकने के बदले उसमें थोड़ा सा दही डाल कर ग्राइन करके ऐसे हेर मास्क आप इससे अपने बालों में लगा सकते हो इससे डान्डॉफ दूर होगा बेजान बाल बहर ज़ादा सौफ्ट स्मूथ और मैनेजबल बनेगा साथी दोस्तों आप हर रोज 3-4 कड़ी पत्त को कच्चा खावी सकते हो यह हेल्प कड़ेगा अंदर से बालों को पोशन देकर यह ग्रोथ को एनकरेज करने में क्योंकि करी लिप्स में होती है वेटेमिन सी, वेटेमिन बी, प्रोटीन और अंटि आक्सिडेन जो हेल्थी बालों को लिए एसेंशल है